दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, छत वाले घर का मालिक होना एक निराली लग्जरी है। यह आपको आराम करने, मनोरंजन करने और नज़ारों का आनंद लेने के लिए एक निजी आउटडोर स्थान प्रदान करता है। हालांकि यह ऊंचा खुला स्थान लगातार बाहरी संपर्क में रहने के कारण यह पानी से होने वाले नुकसान के प्रति संवेदनशील हो जाता है। चाहे आप भारी वर्षा का अनुभव करते हो या चरम मौसम की स्थिति वाले क्षेत्र में रहते हो, आपकी छत की संरचनात्मक अखंडता को बनाए रखने और जीवन काल बढ़ाने के लिए इसे वाटरप्रूफ सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण होता है। पानी का रिसाव और टपकाव रोकने के लिए छत की उचित Waterproofing आवश्यक होती है, जिससे संरचनात्मक क्षति और अन्य समस्याओं से बचाव हो सकता है। अपनी छत को Waterproofing बनाने के लिए आवश्यक कदम उठाकर आप इसका स्थायित्व सुनिश्चित कर सकते हैं और भविष्य की महंगी मरम्मत से बच सकते हैं। संभावित समस्या वाले स्थानों की पहचान करने से लेकर Waterproofing की सही सामग्री चुनने तक हम आपकी संपत्ति की सुरक्षा और आपकी छत को सुंदर बनाए रखने के लिए आपको जो कुछ भी जानना आवश्यक होता है उसे शामिल करते हैं। तो दोस्तों, आज जो ये ट्रीटमेंट मैं आप लोगों को वीडियो में दिखा रहा हूँ, ये रबड़ कोटिंग Waterproofing Treatment है। इसमें ग्लास फाइबर मैश लगाकर दो प्रकार के रबड़ पर काम किया गया है। ज़्यादा जानकारी के लिए मुझे कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। धन्यवाद।